दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आईएनएस इंफाल के बारे में, जो कि indian navy का सबसे तगड़ा destroyer माना जा रहा है। INS Imphal project 15B के चार डिस्ट्रॉयर्स में से तीसरा destroyer है। इसके पहले दो destroyer को indian navy में कमीशन कर दिया गया है। सबसे पहले INS Visakhapatnam को 21 नवंबर 2021 को indian navy में शामिल किया गया और INS Mormugao को 24 दिसंबर 2022 को indian navy में शामिल किया गया, जबकि आईएनएस इंफाल को इस साल के अंत तक कमीशन करने की योजना है। भारतीय नौसेना के तीसरे indigenous stealth guided missile destroyer INS Imphal का 28 अप्रैल को पहला सी ट्रायल स्टार्ट किया गया है। आईएनएस इंफाल को भारत के अब तक के लार्जेस्ट और मोस्ट टेक्नोलॉजिकली एडवांस शिप होने का गौरव हासिल है। आईएनएस इंफाल को नेवीस वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो ने इन हाउस डिजाइन किया है और मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड ने इसका निर्माण किया है। Project 15B शिप्स की अधिकतम गति छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा है और इनकी रेंज 7400 किलोमीटर है और ये 45 दिनों तक पानी के अंदर रह सकते हैं। इनकी लंबाई लगभग एक मीटर और चौड़ाई 17 मीटर है। पूरी तरह से लोड होने पर जहाज़ों का विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट 7400 टन है। जहाज़ों का लगभग 75 परसेंट भारत में बनाया जाता है। अगर हम आईएनएस इंफाल की आर्मामेंट की बात करें तो इसमें छिहत्तर millimetre super rapid gun mount, स्वदेशी टॉर्पीडो ट्यूब लॉन्चर, स्वदेशी anti submarine rocket launcher, medium range की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल, ब्रह्मोस सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल और स्वदेशी एंटी सबमरीन रॉकेट लॉन्चर शामिल है। ये हथियार भी लगभग भारत में ही बनते हैं। अगर इसमें मिला मेन रडार की बात करें तो I A I E L M two two four eight M F star S band radar, जो कि एक ए ई एस से मल्टी फंक्शन रडार है, और उसके साथ साथ ही Thales L W zero eight D band air search radar और B E L H U M S A N G bow sonar शामिल है। 28 जनवरी 2011 को प्रोजेक्ट 15B के अंतर्गत आने वाले चार destroyer के सौदे पर हस्ताक्षर किए गए थे। यह प्रोजेक्ट कोलकाता क्लास के destroyer की कंटिन्यूएशन है, जो Project 15A का हिस्सा थे और हाल ही के दशक में कमीशन किए गए थे। 21 नवंबर 2021 को प्रोजेक्ट के main ships INS Visakhapatnam, Mormugao, Imphal और सूरत को Project 15B के अंतर्गत आने वाले चार जहाज़ों का नाम करने के लिए चुना गया था। यह शहर देश के चार कोनों में स्थित है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आशा है जानकारी पसंद आई होगी। हम मिलेंगे आपसे एक ऐसे ही वीडियो के साथ। जय हिंद।